सब्सक्राइब करें DPSC World चैनल को और बेल आइकन को प्रेज कर ले ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे दुनिया में ऐसे कई देश है जो आपके मोहले से भी छोटे है लेकिन उनकी सुन्दरता सलानियों को काफी अकरसित करती है आज हम आपको ऐसे ही दस सबसे छोटे और बैयत खुपसरा देशों के बारे में बताने जा रहे हैं चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को सुरू करते है नंबर एक मोनाको यूरोपिय देश मोनाको दुनिया भर में अपनी खुपसरती के लिए पापिलर है एक 255 वर्फ किलोमेटर में फैला हुआ मोनाको इतना छोटा है कि सिर्फ एक गंटे में ही आप इसे पूरा गुम सकते हो यह अपने सांदर कसीनो, जीरो इंकम, टेक्स और कई अन्य सोधाओ के कारण लोगों को आकरसित करता है नंबर दो तुवालू तुवालू एक द्यूपी ये देश है, जो प्रसान मासागर में हवाई और आश्टिला के बिच इस्तित है तुवालू की कुल जनसंक्या सिरिफ 12,370 है महज 26 वर किलोमेटर के दायरे में फैला हुआ ये देश दुनिया का चोथा सबसे छोटा देश है दक्षिन प्रसान मासागर में इस्तित द्विपिये देश नौरू दुनिया का सबसे छोटा गनराज्य है इसका अधारिक नाम रिपपलिग ओप नौरू है यहाँ चारो कोरल रिप से घिरा हुआ है और अपने खुपसूरत सपेद रेतिले बीच के लिए पॉपिलर है स्विजिलेंड और आश्टिला के बेच इस्तित लिखते इस्टाइन कापी खुपसूरत देश है यहाँ अपने खुपसूरत पहाडों के लिए फेमस है यूरोप का नाम सुनते ही जादतर सेलानियों को स्पैन और फ्रांस जैसे देश याद आते है लेकिन माल्टा किसी स्वर्ग से कम नहीं है माल्टा में अपनी प्राकरतिक सुन्दरता के साथ ही रोमांटिक समुदिल टट के लिए फेमस है नमबर छे सेट किट्स एड नोइस सेट किट्स एड नोइस वेस्टेंडीस में इस्तित है इसका कुल शेतरपल 261 वर किलिमिटर है यहां की प्राकरतिक खुबसूरती देखने लायक है नमबर साथ निउ निउ एक छोटा दीब देश है जो टोगा और कोको आइलेंड्स के भी चिस्तित है इसका ज्यादातर हिस्सा गने ट्रिपिकल फारेस्ट से ढखा हुआ है अगर वेल और डॉल्फिन्स के साथ तैराकी करना चाहते है और रेन फारेस्ट में ट्रेनिंग करना चाहते है तो निउ आपके लिए बेस्ट है नमबर आठ ग्रनाडा ग्रनाडा वेस्ट एंडिस दिप समू का एक छोटा सा दिपिय देश है यहां के हरे बरे ट्रॉपिकर रेन फारेस्ट विसाल जड़नों जड़ने वाली नदिया और लुभावनी पहाडी जीलों को देखने के बाद आप कभी यहां से जाना नहीं चाहोगे नमबर नौ एडोरा एडोरा फ्रांस और इस्पेन के बिचिस्टी देख छोटा सा देश है इसे परेनिस ने सबसे अच्छी स्क्राइंग के लिए जाना जाता है स्क्राइंग के अलावा भी यहां काफी कुछ किया जा सकता है